जय हिंद साथियों, नमस्कार। स्वागत है मित्र आप सभी का आपके अपने चैनल पर। तो आप लोग फटाफट लाइव आ जाएं, क्लास स्टार्ट हो चुकी है मित्र। आज की क्लास जो है काफ़ी ज़्यादा खास है, आप देख सकते हैं आज से फिर से हम लोग हिंदी का टेस्ट स्टार्ट कर रहे हैं, जो कि Uttar Pradesh police assistant operator, head operator तथा रेडियो ऑपरेटर के साथ साथ यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल क्लास रहने वाली है मित्र। और याद रखना ये हिंदी का टेस्ट नंबर इकहत्तर है, इससे पहले मैंने सत्तर तक अच्छे से कंप्लीट कर दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए और अच्छे से कंप्लीट कर लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन टेस्ट चलाया जा रहा है मित्र। आज की क्लास काफ़ी ज़्यादा खास है, इसलिए सभी भाई बहन मिलकर एक बार क्लास को शेयर कर दो और जिस भाई बहन ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है वह क्लास को लाइक कर देंगे। तो बढ़ते हैं क्लास की तरफ और फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रखते हैं। सभी भाई बहन बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके सामने क्या पूछ रहा है, निम्नलिखित में कौन सा स्त्रीलिंग है? निम्नलिखित में कौन सा स्त्रीलिंग है यह आपसे पूछ रहा है। जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश करेंगे सभी भाई बहन। तो याद रखना ऋतु जो है स्त्रीलिंग है, बाकी तीनों जो है ये पुल्लिंग हो जाएंगे, लेकिन ऋतु जो है ये स्त्रीलिंग है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट आपके सामने है, बच्चे बस से पाठशाला जाते हैं, इस वाक्य में कौन सा कारक है? बच्चे बस से पाठशाला जाते हैं, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो याद रखना भाई इसमें कौन सा कारक हो जाएगा, करण कारक होगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे करण कारक बिल्कुल सही हो जाएगा। द्वार शब्द में प्रयुक्त ध्वनियां हैं, द्वार शब्द में प्रयुक्त ध्वनियां कौन सी हैं, यानी वर्ण विच्छेद आपसे पूछ रहा है। जल्दी जल्दी बताओ मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। टाइम वेस्ट करना बिल्कुल भी मकसद नहीं है, इसलिए सभी भाई बहन जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश करेंगे। तो याद रखना द अ र अ, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही होगा। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा मित्र। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है, गंगे किसके लिए प्रयुक्त होता है? गंगे जो है ये किसके लिए प्रयुक्त होता है, फटाफट बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना गंगे जो है ये भीष्म के लिए प्रयुक्त होता है, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही होगा। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है, दो समानार्थी शब्दों की पुनरुक्ति के बीच में किस विराम चिन्ह का प्रयोग होता है? दो समानार्थी शब्दों की पुनरुक्ति के बीच में किस विराम चिन्ह का प्रयोग होता है, यह आपसे पूछ रहा है मित्र। फटाफट बता दो क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना मित्र, जब कहे आपके कि दो समानार्थी शब्दों की पुनरुक्ति के बीच में कौन सा विराम चिन्ह प्रयोग होता है, तो याद रखना योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है दो समानार्थी शब्दों के बीच में, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा मित्र। योजक चिन्ह ऑप्शन नंबर सी वाले सभी मित्र हमारे बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट आपके सामने है, अध्यापक ने कक्षा में गणित की परीक्षा ली। अध्यापक ने कक्षा में गणित की परीक्षा ली, इसमें कौन सा वाच्य है? क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने है, फटाफट बता दो मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। सभी भाई बहन जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश करेंगे। तो याद रखना इसमें कृतवाच्य हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अध्यापक ने कक्षा में गणित की परीक्षा ली, इसमें वाच्य पूछा गया था तो कृतवाच्य होगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने मित्र क्वेश्चन नंबर सेवन, इसका राइट आंसर बताना है। सभी भाई बहन जल्दी जल्दी आंसर दो। क्या पूछ रहा है? कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, लोकोक्ति का सही अर्थ चुनिए। कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, इस लोकोक्ति का सही अर्थ जो है ये किस विकल्प में दिया गया है? सभी भाई बहन सोच समझकर बताना इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी मित्र बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं, आकाश पाताल का अंतर होना, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, इस लोकोक्ति का उचित अर्थ जो होता है आकाश पाताल का अंतर होना, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा मित्र। ऑप्शन नंबर सी वाले सभी भाई बहन हमारे बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट आपके सामने है मित्र, इसका राइट आंसर बताना है। समूहार्थक शब्द को चिन्हित कीजिए। समूहार्थक शब्द को चिन्हित करना है, यह आपसे पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने है, फटाफट बता दो मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना है इसमें मनुष्य तो बिल्कुल नहीं है, आवश्यकता भी नहीं है, कार भी नहीं है, लेकिन स्तवक जो है मित्र ये समूहार्थक शब्द है। ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने निम्नलिखित में से उपसर्ग रहित शब्द कौन सा है? उपसर्ग रहित आपसे पूछ रहा है, फटाफट बता दो मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा, यानी किसमें उपसर्ग नहीं है। उपसर्ग रहित का मतलब है किसमें उपसर्ग नहीं है, तो क्षत्रिय में कोई भी उपसर्ग नहीं लगा है, यानी ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जिसमें हारा प्रत्यय नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द है जिसमें हारा प्रत्यय नहीं है, यह आपसे पूछ रहा है। सभी भाई बहन जल्दी जल्दी बताओ। तो पनिहारा में हारा प्रत्यय है, लकड़हारा में भी हारा प्रत्यय है, किस्मत हारा में भी हारा प्रत्यय है, लेकिन यहाँ पालनहार लिखा है, हारा बिल्कुल भी नहीं है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने विदेशी शब्द नहीं है, कौन सा इसमें है जो विदेशी शब्द नहीं है? फटाफट बताओ मित्र क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल से ये पेट जो है मित्र ये विदेशी शब्द नहीं है। राइट आंसर किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही होगा। पेट जो है ये विदेशी नहीं बल्कि देशज शब्द है। नेक्स्ट आपके सामने है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द देशज नहीं है? अब आपसे पूछ रहा है कौन सा इसमें देशज नहीं है, फटाफट बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा।
तो याद रखना मित्र, पगड़ी भी देशज होता है, जूता भी होता है, ठेठ भी होता है, लेकिन साँझ जो है ये संध्या का तद्भव रूप है। क्या हो जाएगा? साँझ जो है मित्र ये संज्ञा का तद्भव रूप है, यानी ये तद्भव शब्द है। Right answer option number D यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है कौटिल्य का विलोम शब्द है। कौटिल्य का विलोम शब्द जो है ये किस विकल्प में दिया गया है? जल्दी जल्दी बताओ मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना कौटिल्य का विलोम शब्द जो है ये क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही बता रहे हो, तेरे का जो भी भाई बहन बता रहे हैं आर्जो बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही होगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है निम्न में से कौन सा व्यंजन संघर्षी है? कौन सा व्यंजन संघर्षी है यह आपसे पूछ रहा है। फटाफट बता दो मित्र क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना संघर्षी की बात की गई है तो हा जो है ये संघर्षी व्यंजन हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है निम्नलिखित वाक्य में एकल अवतरण विराम के अंदर लिखे शब्द की शुद्ध वर्तनी कौन सी है? यानी अत्यधिक व्यस्तता से जीवन में निराशा आ जाती है। अत्यधिक की वर्तनी जो है ये किस विकल्प में अच्छे से लिखी गई है? फटाफट बताओ सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। कोई भी मित्र इसमें गलती नहीं करेगा। तो अत्यधिक की वर्तनी जो है ये ऑप्शन नंबर ये में बिल्कुल परफेक्ट रूप से लिखी गई है। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे हैं अत्यधिक की वर्तनी ऑप्शन नंबर ये में बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही बता रहे हो मित्र। जिस भाई बहन ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं मित्र क्लास आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज क्लास को लाइक कर दिया करो। और जो भी भाई बहन जो भी मित्र हमारे साथ नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे ताकि क्लास की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिला करे मित्र। तो अत्यधिक की वर्तनी जो है ऑप्शन नंबर ये में जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है निम्नलिखित में से अशुद्ध शब्द है। किसकी वर्तनी जो है ये अशुद्ध है, यह आपसे पूछ रहा है मित्र। क्वेश्चन नंबर सोलह आपके सामने है, फटाफट बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। सोच समझकर सभी भाई बहन आंसर बताएँगे। तो याद रखना है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मैथिली बिल्कुल सही है, प्रज्वलित भी पैतृक भी, लेकिन माननीय की वर्तनी जो है ये अशुद्ध है। माननीय की वर्तनी जो है अशुद्ध है, माननीय लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है भाई? माननीय लिखा जाता है। इस तरह इसकी वर्तनी शुद्ध हो जाएगी, लेकिन यहाँ जो लिखा गया ऑप्शन नंबर डी में ये बिल्कुल अशुद्ध है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी माननीय की वर्तनी अशुद्ध है, बिल्कुल सही बता रहे हो। नेक्स्ट आपके सामने है तालू में जीभ न लगना का अर्थ है। तालू में जीभ न लगना मुहावरे का उचित अर्थ जो है ये किस विकल्प में दिया गया है?
तो सत्रह का सभी भाई बहन जल्दी जल्दी आंसर दो। तो बिल्कुल सही रह, कह रहे हैं, चुप ना रहना, तालू में जीभ ना लगना, इस मुहावरे का उचित अर्थ जो होता है कि ये क्या होता है, चुप ना रहना। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं चुप ना रहना बिल्कुल सही हो जाएगा। प्रत्यक्ष में कौन सा समास है, प्रत्यक्ष में कौन सा समास है और इसका समास विग्रह क्या होगा, जल्दी जल्दी बताओ मित्र। प्रत्यक्ष में कौन सा समास है और इसका समास विग्रह जो है ये क्या होता है। तो याद रखना प्रत्यक्ष में किस प्रकार का समास होगा, बिल्कुल सही है, अव्ययीभाव समास हो जाएगा। और इसका अगर समास विग्रह किया जाएगा तो क्या हो जाएगा, आंखों के सामने। क्या हो जाएगा मित्र, आंखों के सामने इसका समास विग्रह होगा और इसमें कौन सा समास हो जाएगा, तो याद रखना अव्ययीभाव समास हो जाएगा। बिल्कुल सही बता रहे हो ऑप्शन नंबर सी वाले। विशेषण विशेष युग्म में से असंगत का चयन करें। असंगत का चयन करना है यह आपसे पूछ रहा है, तो फटाफट बता दो उन्नीस का राइट आंसर क्या होगा। जल्दी जल्दी बताओ मित्र इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। विशेषण विशेष युग्म में से असंगत का चयन करना है। तो सबसे पहले मुझे लग रहा है राह और राही बिल्कुल सही है। राह जो है ये विशेषण है, विशेष राही जो है ये विशेष हो जाएगा। और क्रोध और क्रोध क्रुद्ध, तो क्रोध जो है ये विशेषण हो जाएगा, क्रुद्ध जो है ये विशेष हो जाएगा, बिल्कुल सही है। संन्यास जो है ये विशेषण हो जाएगा और संन्यास्त जो है ये विशेष हो जाएगा। तो ये तीनों तो बिल्कुल सही है, लेकिन यही अशुद्ध लग रहा है। ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है मित्र, नृत्य का तद्भव रूप होगा। नृत्य का तद्भव रूप जो है ये किस विकल्प में दिया गया है, फटाफट बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा मित्र। तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा नृत्य का तद्भव रूप जो है ये नाच होता है। क्या होता है, नाच होता है, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया गया। ऑप्शन नंबर सी वाले सभी मित्र हमारे बिल्कुल सही हो जाएंगे। ट्वेंटी वन आपके सामने है, निम्नलिखित विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। अब आपसे पूछ रहा है तत्सम शब्द इसमें कौन सा है, जल्दी जल्दी बताओ मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। तो तीखा जो है ये तद्भव है, अटारी भी तद्भव है, गहरा भी तद्भव है, तो बचता कौन है, निकृष्ट बचता है, जो कि ये तत्सम शब्द है। तत्सम शब्द है निकृष्ट, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। जो भी मित्र बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा। जिसके समान कोई दूसरा ना हो, जिसके समान कोई दूसरा ना हो उन्हें हम एक शब्दों में क्या कहेंगे? जिसके समान कोई दूसरा ना हो उन्हें हम क्या कहते हैं, अनुपम कहते हैं। बिल्कुल सही बता रहे हो ऑप्शन नंबर सी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। जिसके समान कोई दूसरा ना हो उन्हें हम अनुपम कहते हैं। नेक्स्ट आपके सामने है, कहते हैं कि शक्ति का नाम औरत है। कहते हैं कि शक्ति का नाम औरत है, ये कैसा वाक्य है?
जल्दी जल्दी बताओ राइट आंसर क्या होगा? कहते हैं कि शक्ति का नाम औरत है। यह वाक्य जो है मित्र बिल्कुल सही बता रहे हो। कैसा वाक्य है? मिश्र वाक्य। कैसा वाक्य है मित्र? मिश्र वाक्य हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी वाले हमारे सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट आपके सामने चिड़िया आकाश में उड़ रही है, इस वाक्य में उड़ रही क्रिया किस प्रकार की है? चिड़िया आकाश में उड़ रही है, इस वाक्य में उड़ रही क्रिया किस प्रकार की है? क्वेश्चन नंबर चौबीस है, तो बिल्कुल सही बता रहे हो, अक्रमक क्रिया हो जाएगी, यानी ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। उड़ रही जो है एक प्रकार की अक्रमक क्रिया है, ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। सर्वप्रथम भाषा का प्रयोग किस रूप में हुआ? सर्वप्रथम भाषा का प्रयोग जो है ये किस रूप में हुआ है? फटाफट बताएंगे सभी भाई बहन, राइट आंसर क्या हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव आपके सामने है, तो बिल्कुल से ये मौखिक रूप में हुआ था सर्वप्रथम भाषा का प्रयोग, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। सर्वप्रथम किस रूप में हुआ था? तो सर्वप्रथम भाषा का प्रयोग जो है ये मौखिक रूप में हुआ था, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। खूंटी शब्द का बहुवचन बताइए। खूंटी शब्द का बहुवचन बताइए मित्र। मैंने दो क्वेश्चन स्किप कर दिया है क्योंकि वो दो क्वेश्चन जो थे मित्र गद्यांश था। क्या था? गद्यांश था, इसके लिए मैंने उस क्वेश्चन को स्किप कर दिया है। और अट्ठाईस आपके सामने है, इसका राइट आंसर बताना है। खूंटी शब्द का बहुवचन बता दो, राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं खूंटियाँ, बिल्कुल सही बता रहे हो, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है, ऐसा लगा मानो बम फटा हो, वाक्य में कौन सा अव्यय है? ऐसा लगा मानो बम फटा हो, वाक्य में कौन सा अव्यय है? तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा स्वरूप बोधक हो जाएगा। क्या कौन सा अव्यय होगा? स्वरूप बोधक अव्यय हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ये में दिया गया है। नेक्स्ट आपके सामने है, निम्नलिखित में में शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। शुद्ध वाक्य का चयन करना है, बता दो मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी भाई बहन बता रहे हैं मैं उन्हें धन्यवाद देता हूँ, बिल्कुल सही बता रहे हो, मैं उन्हें धन्यवाद देता हूँ। यह वाक्य जो है मित्र ये बिल्कुल परफेक्ट रूप से लिखा गया है। नेक्स्ट आपके सामने निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य कौन सा है? अब आपसे पूछ रहा है इसमें अशुद्ध वाक्य कौन सा है, जल्दी जल्दी बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। सभी भाई बहन सोच समझ कर बताएंगे इसका राइट आंसर। पाँच सेकेंड का समय देते हैं, जल्दी जल्दी बताओ।
अशुद्ध पूछ रहा है ना मित्र, तो बिल्कुल सही होगा। जो भी भाई बहन बता रहे हैं व्यायाम स्वास्थ्य के लिए उपयोगी है, व्यायाम स्वास्थ्य के लिए उपयोगी नहीं लाभदायक होता तो बिल्कुल वर्तनी सही हो जाती। क्या होता? लाभदायक यहाँ होता तो बिल्कुल सही हो जाता। व्यायाम स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है तो यहाँ बिल्कुल सही हो जाता, लेकिन उपयोगी लिखा जो कि अशुद्ध है, बिल्कुल अशुद्ध है, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही होगा। बाकी तीनों की वर्तनी जो है बिल्कुल सही लग रही है, लेकिन देख लेते हैं कोयल आम की डार पर कूक रही है, यहाँ डार नहीं बल्कि डाल होना चाहिए था, इसकी मान लीजिए डाल ही है, लेकिन डार यहाँ गलत लिखा गया है, लेकिन मान लीजिए मित्र यहाँ डाल लिखा है। इस कमरे की छत बहुत ऊंचाई है, इत, इस कमरे की छत बहुत ऊंचाई है, मा, मानव विविधता की श्रेष्ठतम रचना है। यहाँ डाल कर लीजिएगा मित्र, डाल नहीं है, बिल्कुल भी डाल नहीं है, टाइपिंग मिस्टेक हुई होगी, यहाँ डाल हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर बत्तीस, इसका राइट आंसर बताना है। मैं खाना खा चुका था, इस वाक्य में कौन सा भूतकालिक भेद है? मैं खाना खा चुका था, इस वाक्य में कौन सा भूतकालिक भेद है? क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, तो बिल्कुल सही बता रहे हो, खा, खा चुका था यानी जो है ये पूर्ण भूत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही होगा। जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा भाई। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है, शासकीय पत्र के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? शासकीय पत्र के संदर्भ में कौन सा कथन जो है ये गलत लिखा गया है? जल्दी जल्दी बता दो, तैंतीस का राइट आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल सही है, जो भी मित्र बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। पहले देख लेते हैं, पत्र के सबसे ऊपर पत्र संख्या लिखते हैं, बिल्कुल सही बता रहे हो। शासकीय पत्र में हम सबसे पहले पत्र के सबसे ऊपर पत्र संख्या लिखते हैं। उसके बाद दूसरा क्या लिखा गया है, पत्र संख्या के ऊपर तिथि लिखी जाती है। ऐसी बात नहीं है, पत्र संख्या के नीचे लिखी जाती है, पत्र संख्या के नीचे लिखी जाती है। शासकीय पत्र में तिथि जो है, दिनांक जो है, ये ऊपर नहीं बल्कि नीचे लिखी जाती है मित्र। तो यही मुझे गलती मिल गई, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। ऑप्शन नंबर बी वाले सभी मित्र हमारे बिल्कुल सही हो जाएंगे। तीसरा भी देख लेते हैं, पत्र के बाईं ओर सेवा में लिखा जाता है, तो जाहिर सी बात है कि पत्र में सेवा में जो है ये सदैव बाईं ओर ही लिखा जाता है। संबोधन महादेव बाईं ओर लिखा जाता है, बिल्कुल सही बता रहे हो इसे भी। तो राइट आंसर किसके साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि यहाँ कह रहा है पत्र संख्या के ऊपर तिथि लिखी जाती है जो कि अशुद्ध है, नीचे लिखी जाती है, यही इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है अंधा युग किसकी रचना है? अंधा युग जो है ये किसकी रचना है बता दो मित्र, इसका राइट आंसर क्या होगा। चौंतीस आपके सामने है, तो याद रखना अंधा युग जो है ये धर्मवीर भारती जी की रचना है।
जो कि ऑप्शन नंबर बी में दे दिया गया। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। निम्न में सर्वनाम शब्द है। सर्वनाम शब्द जो है ये कौन सा है, यह आपसे पूछ रहा है। तो पैंतीस का जो राइट आंसर बता रहे हैं, कौन जो है बिल्कुल सही बता रहे हैं, कौन जो है मित्र ये किस प्रकार का सर्वनाम हो जाएगा? तो प्रश्नवाचक सर्वनाम होगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर छत्तीस, इसका राइट आंसर बताना है। रौद्र रस का अस्थायी भाव क्या है? रौद्र रस का अस्थायी भाव जो है ये किस विकल्प में दिया गया है? तो छत्तीस का जो भी भाई बहन बता रहे हैं, रौद्र रस का अस्थायी भाव जो है ये क्रोध होता है, बिल्कुल सही बता रहे हो। नेक्स्ट आपके सामने है, अंबर पनघट में डिबो रही तारा घट उषा नागरी, उक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है? अंबर पनघट में डुबो रही तारा घट उषा नागरी, इसमें कौन सा अलंकार है? तो इसमें साफ साफ दिख रहा है, मुझे ये पंक्तियां भी याद है कि इसमें रूपक अलंकार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर अड़तीस, इसका राइट आंसर बताना है। जल्दी जल्दी बता दो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तन शब्द का पुल्लिंग निर्धारित कीजिए, यानी तन जो है ये कैसा लिंग है, पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है, उभयलिंग है या नपुंसकलिंग है। अड़तीस का बताओ मित्र राइट आंसर क्या होगा? तो याद रखना तन जो है ये पुल्लिंग है, ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने मित्र इसका राइट आंसर बताना है क्वेश्चन नंबर उनतालीस, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वाक्य में जिस शब्द से क्रिया के संबंध का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? वाक्य में जिस शब्द से क्रिया के संबंध का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? तो याद रखना क्या कहते हैं मित्र, बिल्कुल सही बता रहे उनतालीस वाले जो भी मित्र हमारे बता रहे करण कारक कहते हैं, बिल्कुल सही बता रहे। ये मत समझ लीजिए कि संबंध है तो संबंध कारक पर तुक्का मार देंगे, ऐसी बात नहीं है। वाक्य में जिस शब्द से क्रिया के संबंध का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? करण कारक कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है अन्वय का संधि विच्छेद निम्न में से कौन सा है? अन्वय का संधि विच्छेद जो है ये किस विकल्प में दिया गया है? तो बिल्कुल सही है, जो भी भाई बहन बता रहे हैं अनु प्लस अय बिल्कुल सही बता रहे हो। चालीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा, अनु प्लस अय इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर इकतालीस, इसका राइट आंसर बताना है। आसक्त का अर्थ है, आसक्त का अर्थ आपसे पूछ रहा है, क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, बता दो मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। सभी भाई बहन सोच समझ कर बताएंगे। तो याद रखना गहरी चाह को हम आसक्ति कहते हैं। Right answer option number C हो जाएगा। जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है निम्न में, निम्न में कौन सा विराम चिन्ह, इनमें कौन सा विराम चिन्ह ऐसा है जो हिंदी में अंग्रेजी भाषा से नहीं लिया गया है? हिंदी में अंग्रेजी भाषा से कौन सा विराम चिन्ह नहीं लिया गया है, यह आपसे पूछ रहा है। तो याद रखना मित्र, अंग्रेजी से ही आया है, अल्प विराम, अर्ध विराम और प्रश्नवाचक, लेकिन पूर्ण विराम जो है ये अंग्रेजी से बिल्कुल भी नहीं है। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है, चमड़ी जाए पर दमड़ी न जाए, लोकोक्ति का निम्नलिखित में से उपयुक्त अर्थ चुने। चमड़ी जाए पर दमड़ी न जाए, लोकोक्ति का निम्नलिखित में से उपयुक्त अर्थ आपसे पूछ रहा है। तैंतालीस का बताएंगे राइट आंसर क्या होगा, तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बहुत कंजूसी। क्या हो जाएगा? बहुत कंजूसी, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है, शब्द प्रकार के आधार पर मनुष्यता शब्द कौन सा भेद है? शब्द प्रकार के आधार पर मनुष्यता शब्द जो है ये कौन सा भेद है? तो याद रखना मनुष्यता जो है ये भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगी, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी वाले सभी मित्र हमारे बिल्कुल सही हो जाएंगे। उप उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? यानी आपसे पूछ रहा है उप उपसर्ग जो है ये किस शब्द में लगा है। जल्दी जल्दी बताओ आंसर क्या होगा, सभी भाई बहन बताएंगे क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का। तो याद रखना वन जो है ये मूल शब्द हो जाएगा, इसमें उप उपसर्ग लगा है और उपवन हो गया है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर छियालीस, इसका राइट आंसर बताना है। निम्नलिखित में से किस शब्द में नी प्रत्यय नहीं लगा है? नी प्रत्यय किसमें नहीं लगा है यह आपसे पूछ रहा है। तो याद रखना नौकरानी में आनी प्रत्यय है, नी प्रत्यय बिल्कुल भी नहीं है, आनी प्रत्यय हो जाएगा नौकरानी में, तो इसमें नी नहीं है, बिल्कुल सही हो जाएगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, इसका राइट आंसर बताना है क्या होगा। नीचे दिए गए जोड़ों में आए विलोम शब्द किसमें नहीं है? किसमें नहीं है यह आपसे पूछ रहा है। तो हमें साफ साफ दिख रहा है कि प्रबंध का संबंध नहीं होता, प्रबंध का विलोम जो है ये संबंध नहीं होता, तो फिर क्या होता है प्रबंध का विलोम? तो याद रखना प्रबंध का विलोम जो है ये कुप्रबंध होता है। क्या होता है मित्र? कुप्रबंध होता है प्रबंध का विलोम। तो यही इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि पूछ रहा था इसमें से कौन सा नहीं है। तो राइट आंसर किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी में। संयुक्ताक्षर है, संयुक्ताक्षर कौन सा शब्द है यह आपसे पूछ रहा है। अड़तालीस आपके सामने है, बता दो मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। सभी भाई बहन जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश करेंगे। तो कुम्हार जो है ये संयुक्ताक्षर है, यानी ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके साम, सामने है, गूलर का फूल होना मुहावरे का अर्थ निम्न में से कौन सा है? गूलर का फूल होना मुहावरे का अर्थ जो है ये किस विकल्प में दिया गया है?
तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? लापता होना। क्या हो जाएगा? लापता होना, गूलर का फूल होना, मुहावरे का सही अर्थ जो होता है ये लापता होना होता है। ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने मित्र इसका राइट आंसर बता दो, निम्नलिखित में से कौन सा पद तत्पुरुष समास का उदाहरण है? तत्पुरुष समास का उदाहरण आपसे पूछ रहा है, फटाफट बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना पदगत में तत्पुरुष समास है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है, निम्न में से कौन सा शब्द तत्सम है? तत्सम आपसे पूछ रहा है, फटाफट बता देंगे राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन आपके सामने है, बताओ मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही है, प्रिय जो है ये तत्सम शब्द है, इसका तद्भव जो है ये पिया होता है। याद रखना ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। प्रिय जो है तत्सम है, इसका तद्भव पिया होता है। नेक्स्ट आपके सामने है, लौट कर आया हुआ के लिए एक शब्द निम्न में से कौन सा है? लौट कर आया हुआ के लिए एक शब्द निम्न में से कौन सा है, यह आपसे पूछ रहा है। बता दो मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना लौट कर आया हुआ को हम एक शब्दों में क्या कहते हैं? प्रत्यागत कहते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर ये में ही दिया गया है। ऑप्शन नंबर ये वाले सभी मित्र हमारे बिल्कुल सही हो जाएंगे। तो मित्र मैंने यहाँ कितने क्वेश्चन किए, दो क्वेश्चन मैंने स्किप कर दिया था, यानी बावन पचास क्वेश्चन को मैंने अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। पचास क्वेश्चन में आपका स्कोर कितना रहा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और आज की क्लास जो है आपको कैसी लगी, कैसी भी लगी हो ज़रूर बताया करो, क्योंकि आपके फीडबैक का मुझे इंतज़ार रहता है। और जिस भाई बहन ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, हम आपसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे मित्र, क्लास आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ क्लास को लाइक कर दिया करो, क्योंकि आपके एक ही लाइक से मुझे बहुत ही मोटिवेशन, बहुत ही ऊर्जा ऊर्जा मिलती है मित्र। तो लाइक करना मत भूलना। जिस भाई बहन ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और चैनल से नए हैं तो वह चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को प्रेस कर देंगे ताकि क्लास की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिला करे मित्र। तो आज की क्लास में बस इतना ही। सभी को बाय बाय, सभी को नमस्कार। अगर हाँ किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप बेझिझक कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, मैं जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगी। तो आज की इस क्लास में बस इतना ही। सभी को बाय बाय, सभी को नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।